हे दोस्तों नमस्कार, एक बार फिर से स्वागत है आपके अपने YouTube channel Dev gk tricks में। तो दोस्तों हम यहाँ पर डेली की तरह यहाँ पर लेखपाल का मॉडल पेपर सॉल्व करेंगे, जो कि डेली क्लास होती है आपकी तीन बजे होती है। याद रखिएगा कि ये जो क्लास होती है आपकी डेली तीन बजे होती है, तो आप लोग टाइम से, अगर आपके पास नोटिफिकेशन आए या ना आए, लेकिन आप लोगों को तीन बजे जरूर आपको आना है इस क्लास में, ठीक है।
दोस्तों अगर आप लोग वीडियो एग्जाम की तैयारी कर रहे हैं तो चक्षु प्रकाशन लेकर आया है वीडियो एग्जाम के लिए बेहतरीन प्रैक्टिस सेट, जो कि आपके सिलेबस के अनुसार हैं और ऐसे क्वेश्चन होते हैं जो एग्जाम में संभावित है कि सेम टू सेम क्वेश्चन मिल जाते हैं। यहाँ पर देख सकते हैं चक्षु प्रकाशन मार्केट में तहलका मचा रखा है। देख सकते हैं आप लोग बीएड एग्जाम की तैयारी कर रहे हैं या आप लोग वीडियो एग्जाम की तैयारी कर रहे हैं, लेखपाल की तैयारी कर रहे हैं, तो इनकी बुक भी अवेलेबल है, इनके प्रैक्टिस सेट भी अवेलेबल हैं। आप कहीं से भी हैं, आपके नज़दीकी बुक स्टॉल में आपको मिल जाएंगे। अगर आप लोग ऑनलाइन मंगाना चाहते हैं तो ऑनलाइन मंगा सकते हैं, FLIPKART से, AMAZON से मंगा सकते हैं। यहाँ पर देख सकते हैं ग्राम विकास अधिकारी अर्थात जो वीडियो एग्जाम है इसके लिए जो प्रैक्टिस सेट बनाया गया है चक्षु प्रकाशन के द्वारा, वो आपके देख सकते हैं कि इस वाले प्रैक्टिस सेट में बीस प्रैक्टिस सेट हैं और इसमें से दो सॉल्व पेपर भी आपको रखे गए हैं कि कैसे क्वेश्चन आपके आते हैं और इस पिछली बार जो क्वेश्चन पूछे गए थे कैसे क्वेश्चन पूछे गए थे, उसी के अकॉर्डिंग यहाँ पर जो आपका सिलेबस दिया है उसी सिलेबस के अनुसार ये भी प्रैक्टिस सेट आपके बनाए गए हैं और ऐसे ही क्वेश्चन आपको देखने को मिलेंगे आपके एग्जाम में। यहाँ पर देख सकते हैं कि पूरे के पूरे बीस प्रैक्टिस सेट आपको मिलेंगे और यहाँ पर इस प्रकार से जो सॉल्व पेपर है वो भी आपको यहाँ पर देखने को मिलेगा। क्वेश्चन भी आपके काफ़ी अच्छे हैं और इसी के साथ साथ खास बात ये रहती है कि यहाँ पर डिस्क्राइब दिया होता है, आंसर की होगी, आंसर की के साथ साथ यहाँ पर डिस्क्राइब भी दिया रहता है, जिसके माध्यम से आप लोग अच्छी तरीके से तैयारी कर सकते हैं। यहाँ पर अगर आप लोग देखो, हमने आपको बता भी दिया है स्टार्टिंग में भी कि काफ़ी लोग कहते हैं सर हम बीएड एग्जाम की तैयारी कर रहे हैं, है ना, कोई कहता है सर लेखपाल की तैयारी कर रहे हैं, तो यहाँ पर देख सकते हैं कि बीएड के लिए भी आपके प्रैक्टिस सेट आपके अवेलेबल हैं। यहाँ पर देख सकते हैं लेखपाल के लिए भी प्रैक्टिस सेट आपका अवेलेबल है, आप मार्केट से या आप लोगों आप लोग ऑनलाइन मंगा सकते हैं। बेहतरीन क्वेश्चन भी हैं और एग्जाम में आपको मिल सकते हैं। आपने देखा होगा पीटी एग्जाम जिन लोगों ने दिया होगा तो ऐसे ही क्वेश्चन सेम टू सेम आपको देखने को मिले भी थे। तो आप लोग इस बुक को आप लोग ऑनलाइन मंगा सकते हैं, AMAZON से मंगा सकते हैं, FLIPKART से मंगा सकते हैं। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। सभी को जय हिंद, सभी को जय हिंद, सभी को जय हिंद।
तो स्टार्ट करते हैं। पहला क्वेश्चन आपके सामने दिया गया है, उत्तराधिकार में प्राप्त संपत्ति के लिए शब्द आपको बताना है कि उत्तराधिकार में प्राप्त संपत्ति क्या होती है। चलिए यहाँ पर बताइए, धरोहर होती है क्या भाई कि वसीयत होती है, क्या होती है? रिक्त होती है, याद रखिएगा। उत्तराधिकार में प्राप्त जो संपत्ति होती है उसे बोलते हैं रिक्त। इसका ऑप्शन बने आपका ए नंबर। आगे बढ़ते क्वेश्चन दिया गया है कि जिस समास में सभी पदों के बीच और शब्द का लोप रहता है वह शब्द आपका कौन सा है? ये बताइए कौन सा समास है जिसके बीच और आपका लगा होता है। यहाँ पर दिया तत्पुरुष समास, समाहार द्वंद्व समास, व्यतिरेक बहुव्रीहि समास, इतरेतर द्वंद्व समास। चलिए बड़ा कठिन आपको लग रहा होगा।
लेकिन आपने द्वंद्व समास पढ़ा है, बिल्कुल ठीक है, लेकिन यहाँ पर ऑप्शन दिया गया है समाहार द्वंद्व समास, फिर दिया गया है इतरेतर द्वंद्व समास, इनमें से आंसर क्या बनेगा? चलिए तो देखिए इसका आंसर हो जाएगा आपका डी नंबर इतरेतर द्वंद्व समास, इसका जवाब बनेगा डी नंबर है इतरेतर द्वंद्व समास हो जाएगा। ठीक है, नोट कर लिए, नया क्वेश्चन नया क्वेश्चन आपको मिला है तो इसे नोट कर लीजिएगा। आगे बढ़ते हैं, क्वेश्चन दिया गया है उन्होंने कहाँ जाना है। देखो दिया है उन्होंने कहाँ जाना है, क्या होता है क्या सही? ये तो सही नहीं होता है। होता क्या है, उन्हें कहाँ जाना है, इसका मतलब है गलती क्या है इसमें है, और ये है क्या यहाँ पर, तो ये है आपका सर्वनाम संबंधी आपकी अशुद्धि है, तो जवाब हो जाएगा ए नंबर राइट हो जाएगा। आगे बढ़ते हैं, क्वेश्चन दिया गया है उपयुक्त समास आपको चिन्हित करना है, पथ भ्रष्ट, पथ से भ्रष्ट, इसका मतलब अपने पथ से वो अलग हो गया। ठीक है, मंजिल सही जा रही थी लेकिन उस मंजिल ने थोड़ा सा उसे डाइवर्ट कर दिया, बाहर को कर दिया, इसका मतलब है कि अपने रास्ते से वो भटक गया, तो यहाँ पर हो जाएगा अपादान तत्पुरुष समास, तो ऑप्शन बनेगा यहाँ पर आपका सी नंबर। अगला क्वेश्चन दिया गया है महोर्मि का संधि विच्छेद क्या बनेगा, महोर्मि का संधि विच्छेद इनमें से क्या हो जाएगा? चलिए तो देखो ओ की मात्रा भी है तो आप समझ गए गुण संधि में, लेकिन आप बताइए कि इसे तोड़ेंगे कैसे, क्या बनेगा आपका महाधन ऊर्मि। अब ये बताइए बी वाला ऑप्शन हो जाएगा, सी नंबर हो जाएगा, मतलब ओ की जो मात्रा है वो छोटा ओ की होगी या बड़ा ओ की होगी। चलिए तो देखिए महाधन ऊर्मी मतलब ऑप्शन बनेगा यहाँ पर आपका सी नंबर राइट हो जाएगा। अगला क्वेश्चन दिया गया है कौन सा शब्द जंगल का पर्यायवाची नहीं है, जंगल का पर्यायवाची नहीं है। देखो अटवी होता है, कांतार भी होता है, कानन भी होता है, लेकिन कांता नहीं होता है, याद रखिए कांता नहीं होता है, जो कि ऑप्शन बने आपका बी नंबर हो जाएगा। कांता मतलब होता है सुंदर स्त्री होता है। ठीक है, चलिए आगे बढ़ते हैं, क्वेश्चन आपसे अगला पूछा गया है निम्नलिखित में से कंगन का तत्सम शब्द इनमें से क्या है, कंगन का तत्सम क्या हो जाएगा, कंगन, तो भाई ना का परिवर्तन देखिए कंगन का हो जाएगा कंकड़, कौन सा कंकड़ कौन सा हो जाएगा, सेवन का ऑप्शन आपका बी नंबर राइट हो जाएगा। आगे बढ़ते हैं, क्वेश्चन दिया गया है थोक का पर्यायवाची शब्द इनमें से क्या है, थोक का पर्यायवाची बताना है, थोक का पर्यायवाची क्या हो जाएगा। चलिए दल होता है, ठीक है, और होता है पर्यायिक। यहाँ पर जो ऑप्शन है थोक का पर्यायवाची पूछा गया है, देखिए विलोम शब्द मत लगाइए, आप लोग समझते नहीं हैं, बस तुक्का मारना शुरू कर देते हैं कि हाँ हमने पढ़ा है, पूछा गया है यहाँ पर पर्यायवाची और आप लोग लगाने लगे विलोम शब्द। याद रखिएगा थोक का पर्यायवाची है आपका है पर्यायिक बनेगा ऑप्शन आपका डी नंबर हो जाएगा, या तो हम लोग इसे बोल सकते थे दल भी बोल सकते थे। आगे बढ़ते क्वेश्चन दिया गया है कि स्वर संधि में किसका मेल होता है, स्वर संधि में किसका मेल होता है, स्वरों का मेल होता है, व्यंजन का मेल होता है, शब्दों या मात्रा। तो भाई स्वर होते हैं, स्वर जब होंगे तो स्वरों का ही तो मेल होगा ना, क्या होगा यहाँ पर आपका आंसर हो जाएगा स्वरों का मेल हो जाएगा। अगला क्वेश्चन दिया गया है दीठ का तत्सम शब्द क्या है, दीठ का तत्सम शब्द इनमें से क्या हो जाएगा। चलिए दीठ का तत्सम जवाब दीजिए, फटाफट जवाब दीजिए भाई। चलिए देखिए आपका जवाब हो जाएगा आपका डी नंबर दृष्टि हो जाएगा, क्या दीठ का होता है डी नंबर दृष्टि हो जाएगा। आगे बढ़ते क्वेश्चन दिया गया है अनेक शब्दों के लिए एक शब्द आपको बताना है, इनमें से कौन सा विकल्प आपका गलत दिया गया है।
चलिए, जंगल की आग, देखो जंगल में रहते हैं लोग, दानव लोग, तो इसका मतलब हो गया दावन, दान आ, मतलब दावानल सही दिया गया है। अगला है आगे की सोचने वाला अग्रगामी दिया गया है, तो ये क्या सही है क्या? आगे की जो सोचने वाला उसे क्या कहते हैं? चलिए, आगे की सोचने वाले को क्या कहते हैं? अग्रसोची कहते हैं। अग्रसोची जो कि ऑप्शन बी वाला आपका गलत हो जाएगा, ठीक है। अगला है समुद्र की आग बड़वाग्नि होता है, पेट की आग जठराग्नि होता है। जब बतासा खाते हैं, है ना, बड़े कड़ू वाले, तब क्या होता है, पेट में दिक्कत होती है, तो पेट की आग को बोलते हैं जठराग्नि। है क्या? आगे बढ़ते क्वेश्चन दिया गया है, यहाँ पर दिया गया है गद्यांश, और गद्यांश को क्या करना है, यहाँ पर स्किप कर देंगे। लोभ के बारे में दिया है, पढ़िए और पढ़ने के बाद आसानी से इसके जवाब दे सकते हैं। अगला क्वेश्चन आपसे दिया गया है, अमृत का विलोम शब्द में से क्या होगा? चलिए फटाफट जवाब दीजिए भाई, और स्पीड में जवाब दीजिएगा कि अमृत का विलोम शब्द में से क्या होता है चौदह नंबर में। तो देखिए अमृत का विलोम यहाँ पर बीस हो जाएगा, ऑप्शन मैंने आपका डी नंबर हो जाएगा, ठीक है ना। चलिए अगला क्वेश्चन है, भौतिक का विलोम शब्द क्या है? बहुत ऐसे स्टूडेंट होते हैं जो बिना ऑप्शन के ही जवाब सही दे देते हैं, ठीक है। ऐसी तैयारी करना चाहिए कि चाहे हम ऑप्शन दे या ना दें, लेकिन आपको आंसर रटा होना चाहिए। फटाफट जवाब दीजिएगा। चलिए भौतिक का धार्मिक मत लगाइए भाई, यहाँ पर लगाना है बी नंबर, आध्यात्मिक लगाना है, ठीक है, ऑप्शन बने आपका बी नंबर। आगे बढ़ते क्वेश्चन दिया है, गहरी नींद में सोना अर्थ आपको बताना है। गहरी नींद में सोना, भाई गहरी नींद में कब सोते हैं? जब आप थके होते हैं, कहीं मार्केट घूमने गए होते हैं, या रात में सोए नहीं होते हैं, या तो दूसरा और भी होता है। क्या होता है, जब आपके अंदर चिंता नहीं होती है तो इसे बोलते हैं घोड़े बेचकर सोना। ऑप्शन बनेगा आपका सी नंबर राइट हो जाएगा। आगे बढ़ते हैं, क्वेश्चन दिया गया है, कह रहे हैं चैन की बंसी बजाना का अर्थ इनमें से क्या हो जाएगा? चैन की बंसी बजाना का अर्थ इनमें से क्या हो जाएगा? अब देखो यहाँ पर क्या होता है, जब आपके पेपर हो गए तो आप क्या करते हैं, बड़े फ्री हो जाते हैं, है ना। जैसे गर्मियों की छुट्टी होती है तो गर्मियों की छुट्टी होती है तो आप नानी के गांव भाग जाते हैं टपका खाने, है ना। मतलब क्या होता है, मौज करते रहते हैं। तो यहाँ पर देखिए सत्रह का ऑप्शन यहाँ पर भी हो जाएगा, ऑप्शन के अनुसार लगाना याद रखिएगा। आगे बढ़ते हैं, भविष्यत काल में बदलिए। यहाँ पर एक वाक्य दिया है, बच्ची रो रही थी, इसको बदलना है क्या, भविष्यत काल में बदलना है। तो अठारह का ऑप्शन क्या बनेगा? चलिए अठारह का ऑप्शन बनेगा बच्ची रो रही होगी, होगी शब्द जो लगा है ये भविष्य काल को इंगित कर रहा है, तो ऑप्शन डी हो जाएगा। अगला क्वेश्चन दिया गया है, शुद्ध वाक्य का चयन करिएगा। इनमें से बताइए कि उसका शिमला जाना है, उसे शिमला जाना है, उसे शिमला जाना है। चलिए कौन सा बनेगा, डी वाला। देखिए डी नंबर आप लोग लगाइए भाई, यहाँ पर डी हो जाएगा, उसे शिमला जाना है। अगला क्वेश्चन आपसे यहाँ पर दिया गया है, क्या आपसे उसे मृत्युदंड की सजा मिली, प्रयुक्त वाक्य को अशुद्धि स्पष्ट करना है। यहाँ पर क्या अशुद्धि है, उसे मृत्युदंड की सजा मिली। देखो यहाँ पर क्या है ना कि दंड तो है और साथ में सजा है, क्या होना चाहिए? नहीं होना चाहिए। सजा और दंड एक के पर्यायवाची हैं। तो ऑप्शन क्या दिया है कि Sanskrit के शब्दों का प्रयोग हुआ है, चलिए विदेशी शब्द सजा का प्रयोग हुआ है, दंड और सजा समानार्थी शब्दों का प्रयोग हुआ है। जी हाँ, यहाँ पर ऑप्शन जो आपका सी नंबर है कि दंड और सजा समानार्थी शब्दों का प्रयोग हुआ है, ये इसमें अशुद्धि आपकी हो जाएगी। अगला क्वेश्चन दिया गया है, पुल्लिंग परिवर्तन का सही विकल्प आपको चुनना है। सामग्री का सम्राट है, ठकुराइन का ठकुर दिया है, कवित्री का कविनी दिया है, रानी का राज दिया है। तो देखो यहाँ पर दिया पुल्लिंग का परिवर्तन क्या है, तो सामग्री का सम्राट मतलब यहाँ पर जो आंसर है वो आपका ये हो जाएगा, पुल्लिंग परिवर्तन हो गया ना। यहाँ पर देखिए आपका सामग्री का सम्राट, यहाँ पर आंसर आपका हो जाएगा ए नंबर। आगे बढ़ते क्वेश्चन दिया है, वधु का बहुवचन शब्द क्या है? वधु का बहुवचन, वधु का बहुवचन क्या होता है? यहाँ पर देखिए वधुएं होता है, कौन? वधुएं बताइए, यहाँ पर बताइए ए नंबर बनेगा या सी नंबर बनेगा। चलिए धा में मात्रा बताइए, छोटा ऊ लगे बड़ा ऊ की। तो देखिए यहाँ पर जो आंसर है बाईस में ऑप्शन सी हो जाएगा वधुएं, मतलब धा में जो मात्रा है वो आपका छोटा ऊ के लगेगी, ठीक है। आगे बढ़ते क्वेश्चन आपसे अगला पूछा गया है, बहुत लोगों को नींद आती रहती है क्लास में, क्यों भाई रात भर सोते नहीं हो क्या? अच्छा पढ़ाई करते हो। चलिए, माता पिता अपने बच्चों के लिए कड़ी मेहनत करते हैं, यहाँ पर शब्द आपको बताना है। तो देखो के लिए शब्द आपका दिया गया है, ये बताओ है क्या? के लिए शब्द आपके क्या है? विभक्ति, विभक्ति क्या बोलेंगे? परसर्ग बोलते हैं, याद रखिएगा। यहाँ पर आंसर आपको बी लगाना है, परसर्ग हो जाएगा। अगला क्वेश्चन दिया गया है, अंक का अनेकार्थी शब्द क्या है? अंक देखो आपको मिलते भी हैं, अंक मतलब गोद भी होता है, अंक मतलब संख्या भी होता है, अंक मतलब नाटक का एक अंग भी होता है, अध्याय भी होता है, संख्या भी होती है। मतलब यहाँ पर देखिए आपका जवाब कौन सा बनेगा, डी नंबर है, राइट हो जाएगा। अगला क्वेश्चन दिया गया है, किस शब्द की वर्तनी शुद्ध दी गई है? यहाँ पर पृष्ठ, पृष्ठ नहीं होता पृष्ठ होता है, मतलब पहला ऑप्शन तो आपको भाई गलत दिया गया है। पर्याप्त में देखो पा में देखो प्रा है तो प्रा नहीं होना चाहिए क्योंकि पा में पा सिर्फ नॉर्मल होता है। प्रदर्शनी में देखो यहाँ पर सा जो दिया गया है सा में मात्रा नहीं होनी चाहिए थी, है ना, ये जो छोटी ये है वो नहीं होना चाहिए, प्रदर्शनी होता है तो ये मात्रा नहीं होना चाहिए, मतलब आपका व्रज भाषा जो आंसर है वो आपका राइट हो जाएगा, व्रज भाषा हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन आपसे अगला पूछा गया है,
योग के जो आविष्कारक है वो किसे कहा जाता है? चलिए इक्यावन नंबर में, चलिए यहाँ पर देखिए पतंजलि, ऑप्शन बनेगा आपका सी नंबर। अब ये बाबा रामदेव वाले पतंजलि मत लगा दीजिएगा, है ना, ये है आपके शुंगकालीन थे, शुंगकालीन थे एक विद्वान, एक दार्शनिक, जिन्होंने योग पर पतंजलि योग नामक एक पुस्तक भी लिखी थी। तो योग का सूत्र, सूत्र जो वाक्य रहा था वो था योगस्य चित्तवृत्ति निरोधा। तो इसमें ऑप्शन बनेगा, यहाँ पर आंसर हो जाएगा आपका सी नंबर हो जाएगा। आगे बढ़ते हैं, क्वेश्चन दिया है मीनाक्षी मंदिर कहाँ अवस्थित है? मीनाक्षी मंदिर कहाँ अवस्थित है, इसका ऑप्शन को लॉक करिएगा। चलिए मीनाक्षी मंदिर ऑप्शन आ रहा है सी नंबर मदुरै, है ना, कहां पर बनेगा? यहां पर बनेगा ऑप्शन सी मदुरै हो जाएगा, मदुरै जो कि आपके कहां पड़ता है? आपके तमिलनाडु में पड़ता है, तमिलनाडु में मदुरै पड़ता है। आगे बढ़ते हैं, क्वेश्चन दिया है श्रीमद् भगवत गीता मौलिक रूप से किस भाषा में लिखी गई थी? मतलब जो भगवत गीता गीता है, है ना, मतलब श्रीमद् भगवत गीता मौलिक रूप में जो लिखी गई थी किस भाषा में लिखी गई थी, यहाँ पर आपको बताना है आपका तिरपन नंबर का राइट आंसर। देखिए ऑप्शन हो जाएगा ए नंबर Sanskrit भाषा में, क्या तो आपकी लिखी गई थी Sanskrit भाषा में आपकी लिखी गई थी, याद रखिएगा भीष्म पर्व से संग्रहित की गई थी। किससे? भीष्म पर्व से संग्रहित की गई थी। इसमें कुल 18 अध्याय हैं। कितना? कुल 18 अध्याय हैं और Sanskrit भाषा में लिखी गई है, याद रखिएगा। हाँ, विश्व में अनेक आपकी भाषाओं में इसका अनुवाद हो चुका है। इसका जो अनुवाद है वो विश्व में बहुत ऐसी भाषाओं में इसका अनुवाद किया जा चुका है। अगला क्वेश्चन दिया है, 1906 में मुस्लिम लीग की स्थापना हुई थी। मुस्लिम लीग की जो स्थापना हुई थी कहाँ हुई थी? तो जिसका आंसर आ रहा है डी नंबर ढाका, तो राइट आंसर हो जाएगा ढाका, इसका आंसर हो जाएगा, ठीक है ना। सलीमुल्लाह का नाम सुना होगा, सलीमुल्लाह के नेतृत्व में 30 दिसंबर 1906 को ढाके में आयोजित की गई थी। आगे बढ़ते हैं, क्वेश्चन दिया है, भारत के प्रथम और अंतिम भारतीय गवर्नर जनरल कौन थे? सभी लोग साथी जवाब देंगे भाई, जितने लोग जुड़े हैं सभी लोग प्रयास करिए कि जवाब देने का, ठीक है, जवाब देने का सभी लोग प्रयास करेंगे। चलिए यहाँ पर बताइए, भारत के प्रथम और अंतिम भारतीय गवर्नर जनरल इनमें से कौन बनेंगे? तो यहाँ पर हो जाएगा सी राजगोपालाचारी, क्योंकि यहाँ पर आपसे बोल दिया है भारतीय, और जब भारतीय दे दिया है तो आंसर क्या देना है? ए नंबर आपको देना है। यहाँ पर ए नंबर, सॉरी माफ करिएगा, सी नंबर देना है, सी राजगोपाली, सी नंबर हो जाएगा, सी नंबर। आगे बढ़ते हैं, क्वेश्चन दिया है, भारत के ग्रैंड ओल्ड मैन की संज्ञा किसे दी जाती है? तो भारत के ग्रैंड ओल्ड मैन किसे कहा जाता है भाई? यहाँ पर दादा भाई नौरोजी, ऑप्शन बनेगा ए नंबर, दादा भाई नौरोजी के कहा जाता है। याद रखिएगा कि ब्रिटेन के हाउस ऑफ कॉमन्स के सदस्य चुने जाने वाले ये प्रथम भारतीय थे, है ना। और आपको पता है कि भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस के तीन बार अध्यक्ष बन चुके हैं, ये तीन बार भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस के अध्यक्ष भी बने थे। आगे बढ़ते हैं, क्वेश्चन दिया है, स्वराज्य पार्टी का गठन किया गया था, स्वराज्य पार्टी का जो गठन किया गया था वो कब किया और किसके द्वारा किया गया था? तो 23 में, है ना, 23 में सम्मेलन बुलाया गया इलाहाबाद में, और इसमें से आपके थे सी आर दास और पंडित मोतीलाल नेहरू। ऑप्शन बनेगा आपका सी नंबर, इसका राइट हो जाएगा। क्लियर हो गया है। आगे बढ़ते हैं, क्वेश्चन आपसे दिया गया है, निम्नलिखित में से कौन सी पत्रिका मौलाना अबुल कलाम आजाद के द्वारा निकाली गई थी? चलिए, मौलाना अबुल कलाम के आजाद के द्वारा निकाली गई पत्रिका पूछा गया है, यहां पर आंसर राइट क्या हो जाएगा? चलिए डी नंबर दे रहे हैं, कुछ लोग यहाँ पर आंसर दे रहे हैं ए नंबर। ये थी आपकी ए नंबर अल हिलाल। क्या थी भाई? मौलाना अबुल कलाम आजाद ने दो समाचार पत्र कलकत्ता से उर्दू से निकाले थे, मतलब कलकत्ता में उर्दू से निकाले थे। पहला था इनका, पहला अल हिलाल था और दूसरा था अल बिलाल, ठीक है। पहला ये इनका पहला था अल हिलाल और दूसरा था अल बिलाल, ठीक है, अल अल और डैश करके बिलाल, ये इनका दूसरा था, जो कि दोनों ही कैसे थे, Sanskrit में ही थे। याद रखिए। आगे बढ़ते हैं, वन अनुसंधान कहां पर है? तो वन होते हरा भरा, तो वन हो जाएगा देहरादून, ऑप्शन हो जाएगा सी नंबर राइट हो जाएगा। अगर आपसे पूछे कि वन अनुसंधान संस्थान की स्थापना जो की गई वो कब की गई थी, तो आपके 1914 में की गई थी। कब? आपकी 1914 में की गई थी, याद रखिएगा, ठीक है ना। और आगे बढ़ते हैं, क्वेश्चन दिया गया है, भारत के किस राज्य को सिलिकॉन स्टेट के नाम से भी जाना जाता है? यहां पर बताइए, सिलिकॉन स्टेट के नाम से जाना जाता है 60 नंबर में। चलिए 60 की अगर हम बात करते हैं तो आपका आंसर क्या हो जाएगा?
सिलिकॉन स्टेट मतलब आपका बेंगलोर, बिल्कुल सही है। ये कर्नाटक का जो बेंगलुरु है, है ना, यहाँ पर सिलिकॉन वैली के नाम से जानते हैं। ऑप्शन सी नंबर इसका राइट हो जाएगा, ठीक है। अच्छा, एक पॉइंट और भी याद रखिएगा कि रेशम के कुल मामले में 50% से आपके अकेला केवल कर्नाटक में ही प्राप्त हो जाता है। जो रेशम होता है, रेशम, वो 50% मात्र आपके कर्नाटक राज्य से ही प्राप्त हो जाता है, ठीक है ना। और यहाँ पर सर्वाधिक उत्पादन भी होता है, ठीक है, यही कारण भी है कर्नाटक को सिलिकॉन स्टेट भी कहा जाता है। और आगे बढ़ते हैं, क्वेश्चन दिया गया है कि भारत में किस राज्य में सर्वाधिक कोयले के भंडार हैं। यहां पर आंसर दीजिएगा, आपका राइट आंसर इनमें से क्या बन जाएगा। चलिए भाई जवाब दीजिए इसका राइट आंसर। भारत में किस राज्य में सर्वाधिक कोयले के भंडार हैं? चलिए तो देखिए यहां पर आपका राइट आंसर यहां पर हो जाएगा कौन सा भाई? झारखंड, बिल्कुल सही है। यहाँ पर आंसर हो जाएगा डी नंबर, इकसठ का ऑप्शन बन जाएगा डी नंबर झारखंड। सर्वाधिक लगभग मतलब 60% कोयले का भंडार जो आपका है वो गोंडवाना लैंड की जो आपके भाग है झारखंड में वो संचित है। ऑप्शन डी इसका राइट हो जाएगा। यहाँ पर आपने सुना होगा झरिया, बोकारो, धनबाद, ये प्रसिद्ध कोयले की खान है। कौन कौन आपसे पूछा जाएगा, झरिया कहाँ है, बोकारो कहाँ है, धनबाद कहाँ है, तो आपको आंसर देना है डी नंबर देना है, ठीक है। आगे बढ़ते हैं, क्वेश्चन दिया गया है भारत का राष्ट्रीय पक्षी कौन सा है। अब आप आपको पढ़ाया गया होगा यूपीजी के में, भारत का राष्ट्रीय पक्षी को बोलते हैं पायोक्रिस्टेटस। क्या बोलते हैं? पायोक्रिस्टेटस बोलते हैं। लेकिन आपका नाम क्या हो जाएगा? ए नंबर हो जाएगा, मोर को बोलते हैं पायोक्रिस्टेटस, है ना। इसे याद रखिए, वन्य जीव सुरक्षा अधिनियम जो आया था 1972, उसके तहत इसे संरक्षण प्रदान किया गया है, तो इसका आंसर हो जाएगा ए नंबर हो जाएगा, ठीक है ना। वृक्ष पूछे भारत का तो आपको बताना है राष्ट्रीय वृक्ष बरगद है, राष्ट्रीय फल आम है और राष्ट्रीय वाक्य है सत्यमेव जयते। ये भारत की बात हो रही, उत्तर प्रदेश की बात नहीं हो रही थी। अगला है भारतीय संविधान में आरंभ में कितने अनुच्छेद थे? आरंभ की बात करें तो आपको तुरंत आंसर लॉक करना है कि सर तीन सौ पंचानवे अनुच्छेद थे, है ना, तीन सौ पंचानवे अनुच्छेद थे, याद रखिए बाईस भाग थे और आठ अनुसूचियां थी, है ना। आगे बढ़ते क्वेश्चन दिया गया है कि भारत का राष्ट्रपति लोकसभा में दो सदस्यों को निम्न में से किसका प्रतिनिधित्व करने के लिए मनोनीत कर लेता है? तो आपको पता है ये भारतीय जो आपके होते हैं आंग्ल भारतीय होते हैं, जो कि अब आपके यहाँ पर संपूर्णता खत्म हो चुके हैं, है ना। यहाँ पर आंसर आपका बी नंबर आपका राइट हो जाएगा। आगे बढ़ते हैं, क्वेश्चन दिया है प्रथम लोकसभा का अध्यक्ष कौन था? यहाँ पर पैंसठ नंबर में। तो प्रथम लोकसभा का अध्यक्ष अगर आपसे पूछे तो सबसे पहले आपके पॉइंट में ये आना चाहिए कि पहली लोकसभा कब हुई थी। तो याद रखिए प्रथम लोकसभा का जो गठन हुआ था वो 6 मई, कब? 6 मई उन्नीस सौ बावन को हुआ था प्रथम लोकसभा का गठन। और प्रथम लोकसभा अध्यक्ष बनाए गए थे जीवी मावलंकर, ऑप्शन आपका डी हो जाएगा जीवी मावलंकर, है ना। उपाध्यक्ष कौन थे? उपाध्यक्ष थे अनंत शयनम थे उपाध्यक्ष, क्लियर है। और अगर पूछे कि यहाँ पर महिलाओं में तो आपका सुमित्रा महाजन को जानते ही हो महिलाओं में। अगला क्वेश्चन दिया है भारतीय संविधान के निम्नलिखित अनुच्छेद के अंतर्गत किसी राज्य में राष्ट्रपति शासन लागू किया जा सकता है। राष्ट्रपति शासन की बात करें तो आंसर हो जाएगा सी नंबर तीन सौ छप्पन। अगर कभी ऑप्शन में राष्ट्रपति शासन ना आए और पूछे राज्यपति, राज्यपति शासन पूछ ले तो भी आंसर आपको लगाना है, या पूछ ले राज्य शासन तो भी आपको यही आंसर लगाना है, ठीक है, याद रहेगा। चलिए आगे बढ़ते हैं, क्वेश्चन दिया गया है कि भारतीय संविधान के अंतर्गत मौलिक अधिकारों का जो संरक्षक होता है वो कौन होता है? मौलिक अधिकारों की जो रक्षा करता है वो कौन करता है?
यहाँ पर आंसर क्या होगा? सर्वोच्च न्यायालय, जो कि आर्टिकल नंबर 32 के तहत करता है और हाईकोर्ट करता है 226 के तहत करता है, याद रखिएगा, है ना। पांच प्रकार की रिटें होती हैं जिनको दायर की जाती हैं, जारी की जा सकती है, उनके माध्यम से इनकी सुरक्षा होती है। चलिए, लोकसभा में केंद्र शासित प्रदेशों के लिए जो सीटें हैं वो स्थान दिया गया है, वो कितना स्थान दिया गया है, यहाँ पर आंसर दीजिएगा, आपका राइट आंसर यहाँ पर क्या हो जाएगा? तो देख सकते हैं 20 है ना, कितनी सीटें हैं भाई, तो आपकी 20 सीटें, आंसर क्या बनेगा यहाँ पर ए नंबर आपका राइट हो जाएगा। ठीक है, आगे बढ़ते हैं, क्वेश्चन दिया है समाजवादी शब्द उद्देशिका में जोड़ा गया था। यहाँ पर बताइए समाजवादी शब्द उद्देशिका में जोड़ा गया, ये कब जोड़ा गया? सही जवाब देने का प्रयास करें। और जिन लोगों ने भाई वीडियो को लाइक नहीं किया है तो वीडियो को भी लाइक जरूर करिएगा, सपोर्ट करते रहिए भाई, है ना, आपके सपोर्ट से ही सब कुछ होता है। आप लोगों के यहाँ पर सपोर्ट करते हैं तो हमें भी अच्छा लगता है, ठीक है, और आपके सपोर्ट से ही सब कुछ चलता है। चलिए, बिल्कुल सही जवाब देख सकते हैं, समाजवादी शब्द है ना, समाजवादी और अखंडता शब्द ये सब आए थे कब, तो आपके बावनवें, सॉरी बयालीसवें संविधान संशोधन 1976 में जोड़े गए थे। तो आंसर हो जाएगा ए नंबर हो जाएगा। मिश्रित अर्थव्यवस्था आपसे बहुत बार बोला गया है, मिश्रित अर्थव्यवस्था क्या होती है, तो मिश्रित अर्थव्यवस्था को मतलब मिश्रित अर्थव्यवस्था एक ऐसी अर्थव्यवस्था होती है जिसमें निजी और सार्वजनिक क्षेत्रों अर्थात दोनों क्षेत्रों क्या होता है, सहभागिता होती है। तो आपका आंसर हो जाएगा बी नंबर हो जाएगा। आगे बढ़ते हैं, क्वेश्चन दिया है भारत में चावल की कृषि में उत्तर प्रदेश की जो कोटि है वो आपकी कौन सी है। कुल मिला के आपसे ये पूछ रहा है कि भारत में उत्तर प्रदेश में अर्थात भारत में चावल की जो कृषि है उत्तर प्रदेश में किस कोटि की है, यहाँ पर तो कहेंगे कि यहाँ पर द्वितीय स्थान रखता है, क्योंकि पहला स्थान आपका रखता है पश्चिम बंगाल, तो इसका आंसर हो जाएगा बी नंबर, द्वितीय स्थान हो जाएगा। ठीक है, आगे बढ़ते हैं, क्वेश्चन आपसे अगला पूछा है, कह रहा है निम्नलिखित नदियों में से कौन सी एक उत्तर प्रदेश से नहीं गुजरती है। भाई उत्तर प्रदेश से आपकी गुजरती है गंगा नदी, क्या गंगा नदी, यमुना नदी और रामगंगा, लेकिन आपकी झेलम नदी क्या गुजरती है, क्या नहीं गुजरती है। आंसर क्या हो जाएगा, डी नंबर आपका राइट हो जाएगा। आगे बढ़ते हैं, क्वेश्चन आपसे अगला पूछा गया है, यहाँ पर देखिए कितना अच्छा क्वेश्चन दिया गया है, कह रहा आपसे उत्तर प्रदेश में स्कूल ऑफ पेपर टेक्नोलॉजी अवस्थित है। चलिए बताइए साथियों, उत्तर प्रदेश में स्कूल ऑफ पेपर टेक्नोलॉजी अवस्थित है, ये कहां पर है, तो आपके सहारनपुर में। अब आपको याद करना है, जैसे पेपर होता है, अगर पेपर को अगर अच्छे से पकड़ कर अर्थात संभाल कर है ना नहीं रखेंगे तो उड़ जाएगा, अर्थात सहारा देना पड़ेगा पेपर को, नहीं तो उड़ जाएगा। तो ऐसे भी आप लोग नोट कर सकते हैं। ठीक है, आगे बढ़ते हैं, क्वेश्चन आपसे अगला पूछा गया है, कह आपसे उत्तर प्रदेश में सर्वाधिक क्षेत्रफल वाली आम की जो प्रजाति है कौन सी है। ये आम की प्रजाति है दशहरी आम होता है उत्तर प्रदेश में, याद रखिए दशहरी आम होता है उत्तर प्रदेश में, याद रखिएगा दशहरी आम का बोलबाला रहता है, ठीक है ना। और यहाँ पर दशहरी आम को पसंद भी किया जाता है। इसके बाद दूसरा नंबर आता है लंगड़ा आम, कौन सा लंगड़ा आम आता है, याद रखिए ऐसा नहीं है नाम सिर्फ रख दिया गया है यहाँ पर, ऐसा नहीं इसको खाने से लंगड़ा हो जाता है व्यक्ति, ठीक है। तो दूसरा नंबर आता है लंगड़ा आम। अगला क्वेश्चन आपके सामने दिया गया है, राज्य में न्यूनतम लिंगानुपात वाला जिला कौन है 2011 की जनगणना के अनुसार।
तो देखिए यहाँ पर अगर आप आपसे बात करें न्यूनतम लिंगानुपात, है ना, न्यूनतम लिंगानुपात उत्तर प्रदेश की बात किया है तो आंसर क्या हो जाएगा? यहाँ पर देखिए लिंगानुपात है तो आपके गौतम बुद्ध नगर है, क्या हो जाएगा? जिसका आंसर आ रहा है यहाँ पर ए नंबर गौतम बुद्ध नगर। ऐसे भी आपको याद रखना है, ऐसे भी याद रखना है कि जहां पर पढ़े लिखे लोग होते हैं तो वहां पर क्या होता है, लिंगानुपात ठीक ठाक, मतलब यहाँ पर आंसर ए नंबर हो जाएगा। आगे बढ़ते हैं भाई, क्वेश्चन आपसे अगला पूछा गया है, देख सकते हैं उत्तर प्रदेश का बोलबाला खूब रहता है, है ना, लेखपाल के पेपर में उत्तर प्रदेश ठीक ठाक आएगा। क्वेश्चन दिया है, उत्तर प्रदेश देश के कुल खाद्यान्न में कितने प्रतिशत योगदान करता है? ये सब क्वेश्चन हमने आपको पढ़ा दिया है, आपको याद होगा। खाद्यान्न उत्पादन में जो लगभग परसेंटेज है वो कितना परसेंट है, तो लगभग देखा जाए सत्रह, लगभग सत्रह अठारह के बीच में है, सत्रह अठारह लगभग। तो आपको ऑप्शन कौन सा ही करना है, इक्कीस वाला ऑप्शन करना है। खाद्यान्न की बात करना है तो आपका याद रखिए उत्तर प्रदेश इक्कीस दशमलव तीन आठ प्रतिशत आपका हो जाएगा। आगे बढ़ते हैं, क्वेश्चन आपसे अगला पूछा गया है, कह रहे हैं आपसे चाय, कॉफी, रबर, तंबाकू के मूल्यों में उतार चढ़ाव को नियंत्रित करने के उद्देश्य से मूल्य स्तरीकरण कोष की स्थापना का अनुमोदन कब किया गया था? यहाँ पर 77 का ऑप्शन हो जाएगा ए नंबर है, 20 फरवरी 2003 को किया गया था। अर्थात चाय, कॉफी, रबर, तंबाकू में क्या होता है, इनमें जो आ, मतलब जो पैसे होते हैं वो कभी कम होते हैं कभी ज्यादा होते हैं। जैसे प्याज हो गया, टमाटर हो गया, कभी देखते हो आसमान छूने लगते हैं, कभी पाताल चले जाते हैं, है ना, मतलब कोई पूछता भी नहीं है। तो इसी प्रकार से उसका जो मूल्य है वो स्थिर रहे, तो आपका ऑप्शन बन जाएगा ए नंबर हो जाएगा। आगे बढ़ते हैं, क्वेश्चन आपसे अगला पूछा गया है, सब्जियों की व्यापारिक खेती को क्या कहते हैं? सब्जियों की व्यापारिक खेती को क्या कहते हैं? सब्जियों की व्यापारिक खेती को बोलते हैं क्या? यहाँ पर बोलते हैं ओलेरीकल्चर। क्या बोलते हैं? ओलेरीकल्चर कहते हैं। इसके अंदर सब्जी के अंतर्गत आने वाले जो भी पौधे होते हैं उनका अध्ययन किया जाता है। ऑप्शन बी हो जाएगा। आगे बढ़ते हैं, क्वेश्चन आपसे दिया गया है, यहाँ पर दिया है केंद्र सरकार द्वारा कृषि मजदूर सामाजिक सुरक्षा योजना की शुरुआत कब की गई थी? तो चलिए याद रखिएगा, इसकी शुरुआत हुई थी 1 जुलाई सन 2000 को। याद रखिएगा कि कृषि मजदूर सामाजिक सुरक्षा योजना, इसकी शुरुआत की गई थी 1 जुलाई सन 2000 को, 2001 को। तो ऑप्शन हो जाएगा सी नंबर राइट हो जाएगा, ठीक है। और यहाँ पर आगे बढ़ते हैं, क्वेश्चन आपसे अगला पूछा गया है, यहाँ पर अगले क्वेश्चन दिया है, उत्तर प्रदेश में उर्वरक आपूर्ति हेतु अनुदान किस प्रकार के उर्वरकों पर दिया गया है? मतलब देखा जाए उत्तर प्रदेश में जो उर्वरक आपूर्ति है, है ना, उसके लिए यहाँ पर कह रहा है तो 80 का आंसर क्या हो सकता है? तो पोटेशियम एवं फास्फेटिक दोनों प्रकार के उर्वरक पर आपके हैं, आंसर इसका सी नंबर हो जाएगा। आगे बढ़ते हैं, क्वेश्चन आपसे अगला पूछा गया है, नई राष्ट्रीय कृषि नीति में कृषि विकास लक्ष्य कितने प्रतिशत निर्धारित किया गया है? नई राष्ट्रीय कृषि नीति में कृषि विकास लक्ष्य कितने प्रतिशत निर्धारित किया गया है? यहाँ पर आंसर हो जाएगा सी आपका चार परसेंट। कितना भी? तो चार परसेंट निर्धारित किया गया है, ऑप्शन सी हो जाएगा। और अगला क्वेश्चन आपसे दिया है, ड्रिप सिंचाई पद्धति का जन्म स्थान कहाँ माना जाता है?
तो देखिए बयासी नंबर इनमें से राइट आंसर क्या हो सकता है? इजराइल। याद रखिए ये कहां पर, तो आपका इजराइल माना जाता है। बयासी का ऑप्शन बी हो जाएगा इजराइल, ठीक है, याद रहेगा। और आज तो देखा जाए दुनिया में बहुत जगह किया जा रहा है। अगला क्वेश्चन आपसे दिया गया है कि भारत में न्यूनतम समर्थन कीमतें सरकार द्वारा वर्ष में कितनी बार घोषित की जाती हैं? कोई भी जैसे आपकी होती हैं उनका जो एमएसपी होता है वो साल में कितनी बार घोषित किया जाता है? तो कह सकते हैं साल में दो बार होता है। क्या दो फसली होता है तो दो बार किया जाता है। ऑप्शन बनेगा यहां पर आपका बी नंबर। आगे बढ़ते हैं, क्वेश्चन आपसे अगला पूछा गया है, कह रहे विकास खंड का सबसे बड़ा अधिकारी कौन होता है? चलिए बताइएगा, विकास खंड का सबसे बड़ा अधिकारी कौन होता है? चलिए विकास खंड का सबसे बड़ा अधिकारी इनमें से कौन होता है? यहां पर जवाब दीजिए, आपका राइट आंसर क्या हो जाएगा भाई? चलिए बी नंबर दे रहे हैं, वीडियो होता है, वीडियो ऑप्शन आपका बी हो जाएगा वीडियो, है ना। आगे बढ़ते हैं, क्वेश्चन आपसे अगला पूछा गया है, विकास खंड की बात किया गया था। अगला क्वेश्चन आपसे दिया गया है, यहां पर देखिए क्वेश्चन है कि प्रधानमंत्री ग्रामोदय योजना में सम्मिलित नहीं है। यहां पर बताइएगा कि प्रधानमंत्री ग्रामोदय योजना में सम्मिलित नहीं है, तो यहां पर आंसर आपका राइट क्या हो जाएगा? यहाँ पर देखिए पचासी नंबर में, तो भाई देखिए यहाँ पर बेसिक शिक्षा भी है, पोषाहार है, पेयजल भी है, स्वास्थ्य भी है, सड़कें और आवास, लेकिन लघु उद्योग इसमें से आपका नहीं है, लघु उद्योग इसमें से नहीं है, याद रखिएगा, ठीक है ना, क्लियर है। चलिए आगे बढ़ते हैं, क्वेश्चन आपसे अगला पूछा गया है, यहाँ पर दिया राष्ट्रीय विकास परिषद योजना प्रक्रिया से जुड़े एक निदान हेतु केंद्र की स्थापना की गई सरकार द्वारा कब की गई थी? राष्ट्रीय विकास परिषद योजना प्रक्रिया से जुड़े एक निकाय हेतु की गई स्थापना केंद्र सरकार द्वारा कब की गई थी? यहां पर आंसर क्या हो जाएगा? तो उन्नीस सौ बावन में। देखो कितनी बार हमने आपको बताया है कि राष्ट्रीय विकास परिषद जैसे भी आता है तो आंसर आपको लगाना है उन्नीस सौ यहाँ पर बावन लगाना है, याद रखिएगा, ठीक है। आगे बढ़ते हैं, क्वेश्चन आपसे दिया है कि ग्रामीण क्षेत्रों में पशुओं में खुरपका मुंहपका रोग फैलता है, तो ये जो खुरपका मुंहपका जो रोग होता है ये कैसे होता है, किसके द्वारा होता है? तो देखिए आपका राइट आंसर यहाँ पर सत्तासी नंबर में, सत्तासी नंबर में कुछ लोगों ने जवाब दिया भी है। तो देखो खुर तथा मुंह में छाले घावों का होना, पशु का खाना पीना चलना आदि का कठिन होना, पशु का निरंतर दुर्बल होते जाना, अर्थात ये सभी लक्षण होते हैं जो आपके खुरपका मुंहपका जैसे आपके रोग के कारण हो जाते हैं। तो ऑप्शन क्या हो जाएगा, यहाँ हो जाएगा आपका डी नंबर आपका राइट हो जाएगा, ठीक है ना, क्लियर हो गया इतना पॉइंट। आगे बढ़ते हैं, क्वेश्चन दिया गया है उत्तर प्रदेश सरकार ने राज्य में नई राष्ट्रीय कृषि योजना किस वर्ष से लागू किया है? उत्तर प्रदेश में नई कृषि योजना आपसे पूछा गया है, तो इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा? तो देखिए आपका अट्ठासी नंबर में, और अट्ठासी का ऑप्शन हो जाएगा ए नंबर है उन्नीस सौ निन्यानवे और सन दो हजार, अर्थात ए नंबर इसका राइट हो जाएगा। आगे बढ़ते हैं, क्वेश्चन आपसे दिया गया है, कह रहा है आपसे अगला क्वेश्चन, चलिए अगला क्वेश्चन दिया गया है, व्यापक फसल बीमा योजना के स्थान पर राष्ट्रीय कृषि बीमा योजना लागू की गई। अर्थात यहाँ पर व्यापक फसल बीमा योजना के स्थान पर राष्ट्रीय कृषि बीमा योजना लागू की गई, ये कब लागू की गई थी? इसका राइट आंसर हो जाएगा डी सन 2000 में। कब? सन 2000 में। इसका ऑप्शन आपका डी नंबर हो जाएगा सन 2000। अगला क्वेश्चन आपसे यहाँ पर पूछा गया है, एफ
के खाद्यान्नों की आर्थिक लागत और निर्गमन मूल्यों के बीच अंतर की प्रतिपूर्ति सरकार द्वारा कैसे की जाती है? तो चलिए यहाँ पर 90 नंबर का जवाब देना है। तो ये होता है खाद्य अनुदान द्वारा। किसके द्वारा? खाद्य अनुदान, जिसका ऑप्शन है बी नंबर। तो याद रखिए खाद्य अनुदान द्वारा ये आपके आर्थिक लागत और निर्गमन मूल्य के बीच अंतर की प्रतिपूर्ति सरकार करती है खाद्य अनुदान द्वारा। ऑप्शन बनेगा बी नंबर। आगे बढ़ते हैं, क्वेश्चन आपसे अगला पूछा गया है। देखिए अगला क्वेश्चन आपके सामने दिया है, आपको जवाब देना है। यहाँ पर आंसर आपका राइट क्या हो जा, क्या हो जाएगा? मीट्रिक जरीब में कड़ियों की संख्या कितनी होती है? चलिए जवाब दीजिए, मीट्रिक जरीब में कड़ियों की जो संख्या होती है वो कितनी होती है? यहाँ पर कड़ियों की बात की गई है, हमने आपको पढ़ाया था 100 कड़ियां होती हैं। कितने? 100 कड़ियां होती हैं भाई, 150 मत लगाइए मेरे दोस्त, यहाँ पर लगाना है मात्र लगाना है, 100 कड़ियां होती हैं। जो चीज हमने पढ़ा दिया है तो उसको आप लोग गलती मत करिएगा, है ना। और अगर पूछे कि एक मानक जरीब होती है वो छाछठ फीट की होती है, है ना, तो आपको यहाँ पर आंसर हो जाएगा ए नंबर। कड़ियां पूछे तो कड़ियां लगाना है यहाँ पर आपको 100, ठीक है ना, क्लियर हो गया। आगे बढ़ते हैं, क्वेश्चन दिया गया है अमरूद उत्पादन के लिए निम्नलिखित में से कौन सा जोड़ा प्रसिद्ध है? अमरूद उत्पादन जो होता है वो भाई आपको पता है इलाहाबाद में खूब होता है और आपके आगरा में हो जाएगा, तो इसका आंसर बन जाएगा ए नंबर आपका आगरा इलाहाबाद जो जोड़ा है ये आपका प्रसिद्ध आपका जोड़ा हो जाएगा। आगे बढ़ते हैं, क्वेश्चन आपसे अगला पूछा गया है, यहां पर दिया है निम्नलिखित में से किस स्थान का दशहरी आम विश्व प्रसिद्ध है? ये दशहरी आम है कहाँ का? तो आपके मलिहाबाद जो कि लखनऊ का है, मलिहाबाद जो कि आपके लखनऊ जो आपके एरिया में पड़ता है, तो ऑप्शन बनेगा यहाँ पर डी नंबर। अगला क्वेश्चन आपके सामने दिया गया है, भारत सरकार द्वारा राष्ट्रीय किसान आयोग का गठन कब किया गया था? चलिए, भारत सरकार द्वारा राष्ट्रीय किसान आयोग का गठन कब किया गया? चौरानवे में आपका आंसर हो जाएगा नवंबर 2004, नवंबर 2004 में किया गया, तो राइट आंसर बनेगा यहां पर आपका डी नंबर राइट हो जाएगा। क्लियर है? आगे बढ़ते हैं, क्वेश्चन आपसे अगला पूछा गया है, यहां पर देखिए अगला क्वेश्चन कह रहा है आपसे कि इंदिरा आवास योजना गांवों में रहने वाले गरीबों को आवास संबंधी आवश्यकताओं की पूर्ति के लिए जवाहर रोजगार योजना से अलग कर एक स्वतंत्र योजना के रूप में लागू की गई है। यहाँ पर पंचानवे का आंसर यहाँ पर हो जाएगा आपका ए नंबर एक जनवरी उन्नीस सौ छियानवे, एक जनवरी उन्नीस सौ छियानवे। तो पूरा पढ़ लीजिए कि इंदिरा आवास योजना गांव में रहने वाले गरीबों को आवास संबंधी आवश्यकताओं की पूर्ति के लिए जवाहर रोजगार योजना से अलग करके एक स्वतंत्र योजना के रूप में लागू की गई थी। कब? तो एक जनवरी उन्नीस सौ छियानवे से। आगे बढ़ते हैं, क्वेश्चन आपसे अगला पूछा गया है, यहाँ पर देखो दिया है निम्नलिखित में से कौन सा कथन स्वजल धारा योजना के लिए सत्य है। बढ़ते हैं, क्वेश्चन आपसे अगला पूछा गया है, उत्तर प्रदेश सहकारी ग्राम विकास बैंक की स्थापना कब की गई थी? उत्तर प्रदेश सरकारी ग्राम विकास बैंक की स्थापना कब की गई? यहां पर देखिए सत्तानवे का आंसर क्या हो जाएगा? तो सत्तानवे का आंसर यहां पर बनेगा सी नंबर उन्नीस सौ उनसठ। क्या बनेगा? उन्नीस सौ उनसठ बनेगा। सत्तानवे का ऑप्शन बन जाएगा सी नंबर राइट होगा। अगला क्वेश्चन आपसे यहां पर दिया है, कृषि लागत एवं मूल्य आयोग की स्थापना हुई थी।
कृषि लागत एवं मूल्य आयोग की जो स्थापना हुई थी ये कब हुई थी? तो यहाँ पर क्या हो जाएगा भाई, तो आपके 1965 में की गई थी, याद रखिए 1965 में की गई थी, याद रखिएगा। और पहले इसका नाम कृषि कीमत आयोग था। क्या था? पहले इसका जो नाम है जो लिया गया है कृषि लागत एवं मूल्य आयोग, पहले इसका नाम था क्या? कृषि कीमत आयोग था, लेकिन बाद में इसका नाम बदल दिया गया 1985 में। ठीक है, आगे बढ़ते हैं, क्वेश्चन आपसे अगला पूछा गया है, क्या आपसे कृषि में रसायनों जैसे कीट, फफूंद, खरपतवारी के अंधाधुंध प्रयोग से कृषक मित्र कहा जाने वाला गायब होता जा रहा है, वो आपका कौन सा है? मतलब कह सकते हैं कृषकों का या किसानों का मित्र कहते थे, किसे कहते थे? तो यहाँ पर अभी भी कहते हैं आपके केचुआ को कहते हैं, लेकिन अब क्या है, कहीं कीट फफूंद खरपतवार डाल देते हैं तो केचुआ क्या होते हैं भाई, मर जाते हैं, तो भाई नीचे के जमीन, नीचे की जो मिट्टी है ऊपर तो आ ही नहीं पाती है, जिससे कम उपजाऊ होती जा रही है। तो यहाँ पर केचुआ आपका आंसर यहाँ पर राइट हो जाएगा। अगला क्वेश्चन दिया है कि ग्रामीण डाक बीमा योजना कब लागू की गई? ग्रामीण डाक बीमा योजना कब लागू की गई? यहाँ पर आंसर आपको देना है, आपका सही आंसर में से क्या हो जाएगा? चलिए यहाँ पर राइट आंसर आपको देना है, इसका राइट आंसर यहाँ पर क्या हो जाएगा? तो देखिए आपका 100 का ऑप्शन बनेगा ए नंबर, 100 का आंसर बनेगा ए नंबर कि ग्रामीण डाक बीमा योजना लागू की गई थी उन्नीस सौ पंचानवे का, उन्नीस सौ पंचानवे ऑप्शन बनेगा यहाँ पर कौन सा, यहाँ पर बनेगा ए नंबर उन्नीस सौ पंचानवे, आंसर आपका राइट हो जाएगा। क्लियर है? तो चलिए फिर आज की क्लास यहीं रखते हैं। सभी को जय हिंद, सभी को वंदे मातरम।